नमस्कार दोस्तों तो इतिहास का, इंडिया के इतिहास का सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला है TATA MOTORS को। पाँच हज़ार ई बस का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, टेंडर अप्लाई किया था TATA MOTORS ने, TATA को विन मिली है। इसमें पाँच हज़ार करोड़ का है ये कॉन्ट्रैक्ट, इसमें उन्हें पाँच हज़ार से ज़्यादा बसें सप्लाई करनी है पाँच सिटीज़ के लिए। तो किस किसने कहाँ कहाँ पूरी डिटेल डिस्कस कर लेते हैं इसके रिगार्डिंग, तो और इससे बेनिफिट क्या होने वाला है ये भी डिस्कस कर लेते हैं। और एक और कॉन्ट्रैक्ट मिला है उसकी भी डिस्कशन करेंगे। तो मिनिस्ट्री ने कहा है कि कंटेन्स टेंडर क्या है, कितनी इलेक्ट्रिक बसेस का, पाँच हज़ार चार सौ पचास इलेक्ट्रिक बसेस का है। पांच जो सिटीज़ हैं कोलकाता, दिल्ली, बेंगलोर, हैदराबाद और सूरत, ये सब सिटीज़ ने इसमें इंटरेस्टेड हैं। हज़ार हज़ार बसेस के अराउंड सब सिटीज़ के लिए इलेक्ट्रिक बसेस का कॉन्ट्रैक्ट TATA MOTORS को मिला है। तो TATA MOTORS के लिए बहुत बड़ी जीत है ये। इसके अलावा एक पाँच हज़ार ईवी का भी अलग से पैसेंजर व्हीकल का भी उन्हें कॉन्ट्रैक्ट मिला है, वो भी बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है। एमओयू साइन किया किसके साथ, लिथियम अर्बन टेक्नोलॉजी के साथ। वो पाँच हज़ार एक्सप्रेस टीवी मतलब टिगोर ही लगा लीजिए, टिगोर पाँच हज़ार टिगोर सप्लाई करेंगे इलेक्ट्रिक, तो वो भी छः सौ पचास सात छः सौ पचास या सात सौ करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट वो है। टोटल पाँच हज़ार सात छः सौ सात सौ करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हैं TATA MOTORS ने पिछले दो दिन के अंदर अंदर। तो ये बहुत बड़ी खबर है दोस्तों। और लॉन्ग टर्म के लिए तभी कह रहा हूँ कि लॉन्ग टर्म के लिए इन स्टॉक्स को उठा के रखिए, कोई डाउट मत रखिए। TATA MOTORS, TATA पावर ऐसे स्टॉक्स लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाले हैं। आज के दिन में आपको समझ नहीं आएगा, बट हाँ शॉर्ट टर्म में पाँच सौ तक के टारगेट और लॉन्ग टर्म में दो हज़ार तक के टारगेट अचीव करा सकता है, पर कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये याद रखिएगा।